हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। डंकी और सलार को रिलीज होने में अब दो हफ्ते भी नहीं बचे हैं। दोस्तों, इस साल आप सभी को पता है कि शाहरुख खान की दो फिल्में आ चुकी है और दोनों ही फिल्में ब्लॉकबस्टर गई थी और डंकी की एडवांस बुकिंग देखकर लग रहा है कि ये भी ब्लॉकबस्टर होने वाली है। वही सलार की बात करें तो सलार भी प्रभास की कमबैक फिल्म होने वाली है और दोस्तों सलार का सेंसर रिपोर्ट भी आ चुका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डंकी की ओवरसीज एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में और साथ ही जानेंगे सलार मूवी के सेंसर रिपोर्ट के बारे में। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं डंकी की एडवांस बुकिंग के बारे में। दोस्तों डंकी की advance booking USA, UK, Dubai, Germany और गल्फ कंट्रीज में शुरू हो चुकी है, जिसमें फिल्म ने सिर्फ यूएसए में ही 40 लाख रुपए के टिकट सोल्ड आउट कर लिए हैं और यूके में भी इसी तरह से एकदम धमाकेदार एडवांस बुकिंग चल रही है। दोस्तों डंकी की एडवांस बुकिंग को शुरू हुए अभी सिर्फ दो ही दिन हुए हैं और फिल्म ने सिर्फ दो दिन में ओवरसीज में डेढ़ करोड़ से ज्यादा की एडवांस हासिल कर ली है, जिनमें से कुछ कंट्रीज में ही एडवांस बुकिंग शुरू हुई है। अभी तक सभी कंट्रीज में एडवांस बुकिंग ओपन नहीं हुई है और ये नंबर्स और भी आगे तक जाएंगे। और दोस्तों पठान और जवान के बाद ओवरसीज एडवांस में डंकी तीसरे नंबर पर आ चुकी है और लग रहा है कि कुछ समय में डंकी नंबर वन पर आने वाली है और अब जल्द ही इसका अगला ड्रॉप भी आने वाला है। अब बात करते हैं सलार के सेंसर रिपोर्ट के बारे में। दोस्तों सलार को सेंसर बोर्ड से ए सर्टिफिकेट मिला है और डंकी को यू ए सर्टिफिकेट मिला था और ये सलार के लिए नेगेटिव पॉइंट भी है और पॉजिटिव पॉइंट भी है। दोस्तों नेगेटिव पॉइंट तो ये है कि सलार को 18 साल से नीचे की ऑडियंस नहीं देख सकती है और पॉजिटिव पॉइंट ये है कि फिल्म को ए सर्टिफिकेट मिला है, मतलब ये पूरी फिल्म मांस मसाला है, यानी एकदम फुल खून खराबा होगा और पूरी फिल्म में एक्शन ही एक्शन होगा और यही इसका मेन पॉइंट है। सलार में सिर्फ वॉयलेंस ही वॉयलेंस होने वाला है। अब देखना यही होगा कि सलार वर्सेस डंकी में आगे कौन निकलता है। वैसे तो दोस्तों दोनों ही फिल्में एकदम फुल जोश में है और बाकी सब रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा।